Bolo jai kara BOl Mere Shri Guru Maharaj ki jai. छोटी सी स्टोरी। एक बार एक बच्चा अपनी माँ के साथ शॉप में जाता है। जब वो शॉप में जाता है, दुकानदार बच्चे को देखकर टॉफी का डिब्बा आगे करता है कि कुछ टॉफियाँ ले लो, कुछ मिठाई ले लो। तो बच्चे ने कहा नहीं नहीं, मुझे नहीं लेनी है। इस चीज को देखकर दुकानदार बहुत इम्प्रेस हुआ, क्योंकि बच्चे तो झट से टॉफी की तरफ झपकते हैं, मीठा पसंद होता है, तो ये क्यों नहीं ले रहा। तो उसने दो तीन बार कहा, माँ ने भी कहा ले लो बेटा। बोलते नहीं नहीं, आप अगर आप देना ही चाहते हो अंकल, आप खुद दे दो। तो दुकानदार ने अपने हाथ से एक मुट्ठी भर टॉफियाँ निकाली और बच्चे को दे दी। जब वापस आ रहे थे तो माँ ने बच्चे से पूछा कि तुम्हें तो टॉफी बहुत पसंद है, तो तूने खुद क्यों नहीं ली? तो बच्चे ने कहा माँ मेरे हाथ तो बहुत छोटे हैं, अगर मैं खुद लेता तो दो चार लेता, और अंकल के हाथ तो बहुत बड़े थे ना, तो उन्होंने मुझे जब भर के हाथ दिया तो मुझे ज्यादा मिल गई। इसी तरह जब हमारे सतगुरु दाता दयाल जी हमें देते हैं तो झोली भर के देते हैं, पर हम जब अपनी इच्छाओं के हिसाब से मांगते हैं तो हमें बहुत छोटा सा मिलता है, क्योंकि he is ocean of love, he is ocean of giving, कि उसके पास सब कुछ है, लेकिन हमें मांगना ही नहीं आता। हमारी Icchayen, हमारी Desires जो होती हैं वो बहुत लिमिटेड हो जाती हैं, और उन्हीं इच्छाओं की पूर्ति के लिए हम बस दिन भर रात उन्हीं चीजों के लिए सोचते हैं, उन्हीं चीजों पे काम करते हैं, उन्हीं के लिए मरते रहते हैं। पर अगर हम अपना सब कुछ सतगुरु के चरणों में समर्पित करते हैं, अपनी इच्छाओं को भी उनके आगे रखते हैं कि जो उनको ठीक लगे वो देना, जो उनकी इच्छा हो वो देना, क्योंकि अगर हम अपनी इच्छाओं के सहा हिसाब से चलेंगे तो हमें दुख का कारण भी मिलेगा, क्योंकि Humari Icchayen हमें नहीं पता कि हमें सुख देंगी या दुख। हर काम हम अपनी खुशी के लिए, अपने सुख के लिए करता है, बट कभी-कभी उसी सुख के पीछे बड़ा दुख छिपा होता है। लेकिन हमारे मालिक को पता है, हमारे पिता को पता है कि हमारे लिए ये चीज अच्छी है या नहीं है। जैसे अगर एक छोटे बच्चे के हाथ में चाकू आ जाए तो उसके पेरेंट्स, उसकी फैमिली जल्दी से चाकू उसके हाथ से लेते हैं। बच्चे के लिए तो वो खेलने की चीज है, क्योंकि उसको नहीं पता कि उससे हाथ भी कट सकता है, लेकिन फैमिली को, पेरेंट्स को पता है कि इससे हाथ भी कट सकता है। तो इसी चीजों को ध्यान में रखते हुए अपने श्री गुरु महाराज जी के चरणों में हमें समर्पण करना है और जो कमांड सतगुरु दाता दयाल जी देते हैं उनके आगे यस सर करना है। As a commander we are army person and Shri Guru Maharaj ji is our commander. वो करेंगे तो सब अच्छा होगा, क्योंकि कहते हैं कि अगर हमारे मन की हो तो अच्छा, अगर ना हो तो बहुत अच्छा, क्योंकि तब हमारे मालिक के मन की होती है, जो मालिक के भाव की होती है, क्योंकि मालिक जानते हैं, सतगुरु दाता दयाल जी जानते हैं किसमें हमारा अच्छा है। तो अपने आप को सतगुरु के आगे समर्पण करते हुए, अपना ध्यान सतगुरु की आज्ञा में लगाते हुए, उनके वचनों को हृदय में धारण करते हुए, उनकी सच्ची श्रद्धा भाव से सेवा करना हमारा यही कर्तव्य होना चाहिए और उनके नाम जपते जपते शुक्राना करना सीखना चाहिए। नहीं तो हमारी इच्छाएं, हमारी Desires हमें दुखों की तरफ ले जाती है, दुख का कारण बनती है। जैसे हमने पिछले हफ्ते डिस्कस किया था कि month of May is a challenge, challenging May, because May means होता है पॉसिबिलिटी, एंड हम अपने आप में एक पॉसिबिलिटी ढूंढेंगे कि हम अपने आप को चैलेंज करेंगे अपने विकारों से ऊपर उठने के लिए। तो हमारा सबसे पहला विकार यही है, कामनाएं, इच्छाएं। जब हम इनसे ऊपर उठेंगे, अपने आप को चैलेंज करेंगे कि हमें अपने मालिक की मौज के अनुसार रहना है, मालिक की आज्ञा में रहना है, तो हमारा दुख का कारण वहीं से एंड हो जाएगा, सुख की शुरुआत हो जाएगी। क्योंकि एक इच्छा से दूसरी इच्छा बनती है, जब एक इच्छा पूरी होती है तो दूसरी शुरू हो जाती है, क्योंकि it's never ending. कि आज हमें एक सुख की इच्छा है कि आज हमें साइकिल चाहिए, साइकिल मिल जाता तो हम कहते हैं मोटरसाइकिल चाहिए, मोटरसाइकिल मिल जाता है तो हमें कार चाहिए, कार चाहिए तो हमें बीएमडब्ल्यू चाहिए। तो बस इन्हीं इच्छाओं में हम उलझे रह जाते हैं और फिर दुख का कारण भी बनते हैं। हमें ये भी देखना चाहिए कि भगवान ने जो दिया है उसका शुक्राना कर ले, कि भगवान ने हमें जो भी दिया है ये उसकी मेहरबानी है, उसकी दया है, उसकी कृपा है।
तो उन्हीं सब चीजों को शुक्राना करते हुए, सतगुरु की आज्ञा में चलते हुए, उनके चरणों में अपने ध्यान को लगाते हुए हमें दो घंटे भजन अभ्यास करना चाहिए। क्योंकि श्री गुरु महाराज जी फरमाते हैं कि अगर हम ज्यादा से ज्यादा भजन करेंगे तो इस पेंडेमिक टाइम से जल्दी उबर जाएँगे, क्योंकि ये कुदरत ने, कुदरत का कहर जो है सिर्फ और सिर्फ पॉजिटिविटी से ही ठीक होगा। जितनी पॉजिटिविटी हम क्रिएट करेंगे, जितनी पॉजिटिविटी हमारे अंदर आएगी, उतनी ही हमारे सराउंडिंग आएगी। कि हमें श्री गुरु महाराज जी चाहते हैं कि एक दिया बन जाए, एक दिया जो रोशनी देता है। रोशनी सिर्फ अपने घर की नहीं, जितनी सराउंडिंग एरिया में दिए की रोशनी जाएगी उतना एरिया पेंडेमिक से सेव होता जाएगा। तो अगर हम हर घर में एक दिया जला लेंगे, भक्ति का दिया, मेडिटेशन का दिया, तो हमारे अंदर वो पॉजिटिविटी क्रिएट होगी, हमारे सराउंडिंग पॉजिटिविटी क्रिएट होगी, हमारे नेबरहुड पे पॉजिटिविटी क्रिएट होगी। तो हम अगर हर घर में दिए होंगे तो इतनी पॉजिटिविटी बढ़ेगी कि हमारे यहाँ से वो कोरोना वायरस गायब हो जाएगी। तो हमें अपनी कमियों को चैलेंज करते हुए, अपने ध्यान को एकाग्र करते हुए, सतगुरु दाता दयाल जी की भजन भक्ति में लगाते हुए अपने सुख को बढ़ाना है, अपनी वाइब्रेशंस को बढ़ाना है, ताकि हम अपनी इच्छाओं से ऊपर उठ सके। बोलो जयकारा, बोल मेरे श्री गुरु महाराज की जय।